तो आज मैं आपको अपना एसबीआई बैंक जो एसबीआई बैंक का एटीएम कार्ड होता है, इसका पिन चेंज करके बताऊंगा। तो ये है मेरे पास एटीएम कार्ड है, तो इसको हम साइड में रख देते हैं। ये इसकी पासबुक है और मैं आपको बताता हूँ कि आप बिना बैंक जाए और बिना एटीएम जाए कैसे बैंक अकाउंट का जो एटीएम कार्ड का पिन होता है उसको रीसेट कर सकते हैं। तो उसको रीसेट करने के लिए सबसे पहले आपको SBI YONO open कर लेना है। यहाँ से दोस्तों आपको कार्ड पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप कार्ड पे क्लिक करेंगे, माय डेबिट कार्ड्स पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप माय डेबिट कार्ड्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको आपके कार्ड की डेट मतलब डेट एक्सपायरी डेट पता चल जाएगी, कार्ड के लास्ट फोर डिजिट, ठीक है। उसके बाद सेट रीसेट एटीएम पिन पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे, यहाँ से आपको एक नया पिन बना लेना है। तो चलिए मैं यहाँ से दो पिन बना लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मैं अपने पिन बना लिया हूँ मैंने, अब एक कंफर्म वाला भी बना लेता हूँ, ठीक है। अब मैंने दोनों पिन बना लिए हैं। उसके बाद नेक्स्ट पे मैं क्लिक करूँगा। अब जैसे क्लिक करूँगा मेरे सामने एक ओटीपी आ जाएगा, ठीक है। अब इस ओटीपी को मैं यहाँ से कॉपी करके वापस बैक आ जाऊँगा और यहाँ से मैं इस ओटीपी को यहाँ प्रेस करके जो है नीचे एक ऑप्शन मिलता है सबमिट का, सबमिट हम इसको कर देंगे। अब देखिए हमने जो एटीएम पिन बनाया है वो सक्सेसफुली जो है सबमिट कर दिया है हमने, ठीक है। तो अब मैं आपको एक बात बता देता हूँ, जब भी आप एटीएम पिन जो है सेट करते हैं तो ध्यान रखना ये है कि जब भी आप एटीएम में जाओ तो ये ही पिन आपको इंटर करना है। अगर इसके अलावा आप दूसरा करोगे तो फिर वो आपका जो है ट्रांजैक्शन फेल हो जाएगा। और आपको अगर पैसे निकालना है तो पहले ये चेक करना पड़ेगा ना कि पैसे आपके किस बैंक अकाउंट में कितने हैं, नहीं तो आप जाओ एटीएम से और बैंक पैसे दूसरे अकाउंट में हो और आप दूसरे बैंक का एटीएम ले जाओ, तो ये आपके साथ ना हो, इसलिए इसको ध्यान में रखना है। अगर कुछ आपको इसमें कुछ पूछना है तो मैं आपको बता देता हूँ, जो मन में आपके क्वेश्चन रहेंगे कि अगर हम मान लो कि हमारे पास योनो ऐप नहीं है तो इसका रीसेट कैसे होगा। तो गाइस आपका फिर जो एटीएम पिन है इसको रीसेट करने के लिए आपको ये एटीएम कार्ड लेके जाना है बैंक में और बैंक के गार्ड से बोलना है कि इस एटीएम कार्ड को एक्टिवेट करवा दीजिए, वो एक्टिवेट करवा देंगे। नहीं तो मैंने इस पर भी एक वीडियो बना रखा है, अगर आप योनो ऐप यूज़ करते हैं तो कैसे आप बिना बैंक जाए इस एटीएम कार्ड को एक्टिवेट करवा सकते हैं। देखो पहले इस कार्ड को एक्टिवेट मोबाइल SBI YONO से ही करना रहता है, उसके बाद ही पिन रीसेट होता है। तो ऑलरेडी मैंने इसको एक्टिवेट कर रखा है, तो आप वो वीडियो देख लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। उसके बाद एटीएम पिन रीसेट करोगे हो जाएगा, लेकिन ध्यान ये रखना है कि ये सिम इसी में डाला होना चाहिए, ठीक है, और आपका मोबाइल नंबर एक्टिवेट होना चाहिए, अकाउंट भी एक्टिवेट होना चाहिए। कुछ पूछना है तो नीचे कमेंट कर देना, टॉपिक सजेस्ट करना है तो भी कमेंट कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, और वीडियो को लाइक जरूर कर देना।